Hello and welcome to the Brainiac. My name is Himanshi. हम यहाँ डिस्कस करते हैं the top most current affairs of the day. आज की डेट है 9th of June, so let's get started. आज का हमारा पहला सेक्शन है Appointments का। तो आज का पहला सवाल है कि who has been appointed as the goodwill ambassador to the poor, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो है किसे goodwill ambassador of the poor appoint किया गया है, तो वो है एम नेत्रा। एम नेत्रा कौन है? ये एक तेरह साल की बच्ची है जिनके जो फादर हैं वो बार्बर हैं, ठीक है। तो इस बच्ची ने अपनी जो पढ़ाई में लगने वाले पाँच लाख रुपए हैं उन पैसों को इन्होंने कंट्रीब्यूट कर दिया है सेल्फलेसली, जितने भी गरीब हैं उन लोगों को कंट्रीब्यूट कर दिया है उन पैसों को। तो ये हम जो है ये ऑफिशियल साइट देख रहे हैं UNADAP की। तो इन्होंने जो है इस बच्ची को अपॉइंट कर लिया है as the goodwill ambassador to the poor. इस अपॉइंटमेंट के साथ इन्हें जो है यूनाइटेड नेशंस में एड्रेस करने का मौका दिया जाएगा, प्लस डिक्सन स्कॉलरशिप भी इन्हें दी जाएगी ऑफ अमाउंट वन लाख रुपीज। तो एक लाख रुपए तक का जो है स्कॉलरशिप इन्हें दी जा रही है। प्लस हमने देखा कि she is now the goodwill ambassador of the poor, जो कि अपॉइंट किया गया है by United Nations Association for Development and Peace. अगला हमारा सेक्शन है नेशनल का। तो हमारी जो नेशनल न्यूज़ है उसमें पहला क्वेश्चन है according to the data provided by NTCA, यानी कि जो आंकड़े हमें एनटीसीए के द्वारा दिए गए थे उनके हिसाब से जो बाघों की डेथ हुई है यानी कि टाइगर्स की डेथ हुई है पिछले आठ सालों में, उसकी संख्या क्या रही है? तो वो रही है सात सौ पचास, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि एनटीसीए यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है उनके हिसाब से पिछले आठ सालों में करीब सात सौ पचास बाघ यानी कि सात सौ पचास टाइगर्स की डेथ हुई है। इनमें से सबसे ज़्यादा जो डेथ है वो हमें मध्य प्रदेश में देखने को मिली है और ख़ास बात यह है कि मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन भी मिलती है टाइगर्स की। एनटीसीए की बात कर रहे हैं तो इसके जो चेयरपर्सन है वो है प्रकाश जावड़ेकर और ये हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। हम ये बात कर रहे हैं टाइगर्स के कंजर्वेशन की, तो इसके साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि प्रोजेक्ट टाइगर जो है ये लॉन्च किया गया था नाइनटीन सेवेंटी थ्री में। तो हमने देखा ये डेटा जो कि एनटीसीए के द्वारा दिया गया है। अगला सवाल है कि किस मंत्री ने, किस केंद्रीय मंत्री ने या मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है eighteenth bench of central administrative tribunal, यानी कि केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण जो ट्रिब्यूनल है वो किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है? तो ये किया गया है बाय जितेंद्र सिंह। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं जितेंद्र सिंह की, तो he is the union minister for development of north eastern region, personnel grievances, pensions and atomic energy and space. तो इन सभी के जो मिनिस्टर है वो है मिस्टर जितेंद्र सिंह। हमने देखा कि इन्होंने उद्घाटन कर लिया है अठारहवें बेंच का of the central central administrative tribunal, और ये इन्होंने किया है in the union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh. तो इन दोनों रीजन्स के जो नए बेंच को इनॉग्रेट किया गया है वो है अठारहवां और वो किया गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख में। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल यानी कि केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण के बारे में। ये एक तरीके का जो बॉडी है, ट्रिब्यूनल है, इसे एस्टैब्लिश किया गया था under the parliament's आर्टिकल 323। तो आर्टिकल 323 के अंदर इसे बनाया गया है for adjudication of disputes and complaints with respect to recruitment and conditions of services of persons of public services. इसका कहने का मतलब है कि जितनी भी हमारी सार्वजनिक सेवाएं होती हैं, जो भी पब्लिक सर्विसेज होती है, उसकी जो रिक्रूटमेंट होती है, अपॉइंटमेंट होती है, या फिर सर्विस रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है, डिस्प्यूट, कंप्लेन, उन सभी को सॉल्व करने के लिए एक ट्रिब्यूनल बनाया गया है अलग से, उसका नाम है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। अलग से खास तौर पे रिक्रूटमेंट और सर्विस रिलेटेड ट्रिब्यूनल बनाया गया है। हमने क्या देखा, ये 18वां बेंच है, यानी कि इसके पहले करीब 17 बेंचेस थे इनके पास, और अब जो 18 हमने देखा वो आया है union territory of Jammu Kashmir and Ladakh में, जो कि इनॉग्रेट किया गया था बाय जितेंद्र सिंह। इन्होंने लॉन्च कर दिया है एक और चीज जिसका नाम है कोविड बीप। तो कोविड बीप क्या है? ये इंडिया का खुद का स्वदेशी बनाया हुआ cost effective wireless physiological parameters को जो है मॉनिटर करने के लिए एक डिवाइस है, जिसे जो है लॉन्च किया गया है बाय जितेंद्र सिंह। अब कोविड बीप का फुल फॉर्म देखिए तो इसका फुल फॉर्म है continuous oxygenation and vital information detection biomed E C I L E C E S I C pod. ये काफ़ी बड़ा फुल फॉर्म है, आपको इतना ज़्यादा रिमेंबर करने की जरूरत नहीं है, कोविड बीप आपको याद करना है। लॉन्च इनके द्वारा किया गया था, पर इसे डेवलप किया गया है by E S I C medical college of Hyderabad in collaboration with I I T Hyderabad and department of atomic energy. तो इन तीनों ने मिलकर जो है इस डिवाइस को लॉन्च किया है। ठीक है, हम क्या देख रहे हैं, इस तरीके की एक मशीन है जो कि लॉन्च की गई है। हम क्या देख रहे हैं, ये बताएगी हमें फिजियोलॉजिकल पैरामीटर्स। इसका मतलब होता है आपका हार्ट रेट हो गया, ब्लड प्रेशर, बॉडी टेम्परेचर, इन सभी चीज़ों को जो है हम फिजियोलॉजिकल मापदंड या फिर, फिर या फिर फिजियोलॉजिकल पैरामीटर्स कहते हैं, और इसी को नापने के लिए कोविड बीप लॉन्च किया गया है। अगला हमारा सवाल है कि researchers at which IIT have developed a low cost and artificial intelligence based AI kit. तो ये बनाया गया है बाय आईआईटी हैदराबाद। तो रिसर्चर्स हमारे आईआईटी हैदराबाद के, उन्होंने इसे कम लागत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो टेस्ट किट है वो बनाई है। ये जो टेस्ट किट है वो हमारी आरटीपीसीआर फ्री होगी। ये जो टेस्ट किट हम देख रहे हैं ये करीब सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की होगी, यानी कि काफ़ी कम जो है इसका अमाउंट होने वाला है। तो हमने क्या देखा, एक एआई बेस्ड जो है टेस्ट किट है जो कि लॉन्च की गई है बाय आईआईटी हैदराबाद। तो हमारा अगला सवाल है कि the centre for nano and soft matter sciences, इन्होंने फाउंड आउट किया है एक नया कम लागत का and efficient way to generate what. तो क्या जनरेट करने का जो है इन्होंने नया तरीका निकाला है, ये निकाला है इन्होंने ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, हम यहाँ बात कर रहे हैं एक इंस्टीट्यूट के बारे में जिसका नाम है the centre for nano and soft matter sciences. तो इन्होंने जो है कम लागत में, लो कॉस्ट में और एफिशिएंट वे में हाइड्रोजन को जो है जनरेट करने के नए तरीके इन्होंने निकाले हैं using the molybdenum dioxide as catalyst. तो जो है हाइड्रोजन को अलग से जनरेट करना काफ़ी मुश्किल होता है और काफ़ी जो है इसमें कॉस्ट इन्वॉल्व होती है। पर जैसा कि हम देख रहे हैं सी ई एन एस, ये जो हमारी बॉडी है, इन्होंने नया तरीका निकाला है। सी ई एन एस क्या है, ये एक ऑटोनॉमस रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो कि हमारे department of science and technology के अंदर आती है। ये हेडक्वार्टर है जहल्दी बेंगलुरु में और इसे बनाया गया था 1991 में। तो हमने देखा अबाउट सी ई एन एस।
तो अगला सवाल हमारे नेशनल न्यूज़ के सेक्शन से है कि जो हमारी मिनिस्ट्री है of road transport and highways, यानी कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की जो हमारी मिनिस्ट्री है, इन्होंने मैंडेट किया है किस कलर का एक स्टिकर कर जिसमें जो है डिटेल्स होंगी for the B S six vehicles of any fuel type. तो बी एस सिक्स व्हीकल्स जो है हमारी, उनके लिए एक नए कलर का जो है स्टिकर लॉन्च किया गया है, उसे मैंडेटरी किया गया है, यानी कि ज़रूरी किया गया है। तो वो है हमारा ग्रीन कलर, यानी यानी कि हरे रंग का जो है ये स्टिकर उसमें लगा हुआ होना चाहिए। हम क्या देख रहे हैं कि हमारी जो मिनिस्ट्री है रोड एंड ट्रांसपोर्ट की, उन्होंने एक ग्रीन कलर का स्टिकर लगाना ज़रूरी करवा दिया है, मैंडेटरी करवा दिया है, जो भी जो कि जो है हमारे सभी बी एस सिक्स व्हीकल्स जो है उस पर लगा हुआ हो। बी एस सिक्स क्या होता है हम इस बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले हम देख लेते हैं कि पेट्रोल और सी एन जी व्हीकल्स के लिए जो है लाइट ब्लू कलर का स्टिकर ज़रूरी होता है और डीजल व्हीकल्स के लिए ऑरेंज कलर का होता है। और हमने देखा कि बी एस सिक्स के लिए अब जो है ग्रीन कलर का होने वाला है। देखिए अब हम यहाँ बात कर रहे हैं बी एस नॉर्म्स के बारे में। तो बी एस का फुल फॉर्म होता है Bharat stage emission standard norms, Bharat stage norms. ये क्या है, एक तरीके के एमिशन स्टैंडर्ड्स होते हैं जो कि इंस्टीट्यूट किए गए हैं ताकि रेगुलेट किया जा सके आउटपुट ऑफ एयर पोल्यूटेंट्स। देखिए हमारी जितनी भी गाड़ियां होती हैं उनसे एयर पोल्यूशन निकलते हैं, तो उस चीज़ को कम करने के लिए एक स्टैंडर्ड मेंटेन किया गया है कि इस तरीके के आपके जो है इंजन होने चाहिए। जितना ज़्यादा आपके स्टैंडर्ड बढ़ेंगे उतना ज़्यादा एफिशिएंट होगा और उतने ज़्यादा जो है उतने ज़्यादा कम एयर पोल्यूटेंट्स निकलेंगे। तो ये जो स्टैंडर्ड्स है वो हमारे इंडिया में सेटअप किए जाते हैं by the Central Pollution and Control Board, यानी कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो है वो इसे जो है सेटअप करता है, जो कि आती है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर। इसके साथ आपको ये जानना जरूरी है कि ये जो हम स्टैंडर्ड्स देख रहे हैं वो हमारे खुद के नहीं है, बल्कि ये आते हैं यूरोपियन रेगुलेशन से, यानी कि यूरो नॉर्म्स जो है उनसे हमने इंस्पायर होकर अपने जो है बी एस नॉर्म्स को लागू किया है। ये जो यूरो नॉर्म्स होते हैं ये पहली बार इंट्रोड्यूस किए गए थे सन 2000 में, और इंडिया ने जो है 2016 में ये डिसाइड किया कि हमारे इंडिया जो है बी एस सिक्स नॉर्म्स को डायरेक्टली अप्रूव करने वाली है। देखिए स्टेज होती है कि आप बी एस फोर अपनाएंगे, फिर फाइव, फिर सिक्स, लेकिन इंडिया ने क्या डिसाइड किया कि हम फाइव को स्किप करेंगे और डायरेक्टली बी एस सिक्स नॉर्म्स को जो है लागू करेंगे और 2020 तक जो है इसे पूरी तरीके से फुलफिल कर देंगे। लेकिन इससे रिलेटेड न्यूज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली बैन कर दिया है उन सभी मोटर व्हीकल्स को जो कि कंफर्म करते हैं to the emission standards of Bharat stage six, यानी कि ऐसी सभी जो है व्हीकल्स का सेल और रजिस्ट्रेशन अब पूरी तरीके से बैन कर दिया गया है फ्रॉम अप्रैल फर्स्ट 2020। हमने जो है काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ यहाँ पे देख ली, पर ये इंपॉर्टेंट था और आप सभी को इसके बारे में जानकारी लेना भी ज़रूरी था। तो हमने देखा about this green colour mandatory sticker जो कि लगाया जाएगा ऑन बी एस सिक्स व्हीकल्स। अब हमारा अगला क्वेश्चन है कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने या किस संगठन ने डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर किया है एक airborne rescue pod for isolated transportation. तो ये जिसका नाम है अर्पित, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है बाय भारतीय वायुसेना, यानी कि हमारी जो इंडियन एयरफोर्स है, इन्होंने अर्पित को जो है डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर किया है।
अर्पित क्या है? ये एक एयरबॉर्न रेस्क्यू पॉड है फॉर आइसोलेटेड ट्रांसपोर्टेशन। नाम से क्या समझ में आ रहा है? एयरबॉर्न रेस्क्यू पॉड, यानी कि जितने भी हमारे क्रिटिकल पेशेंट्स हैं उन्हें हम एयर के थ्रू यानी कि एयर फोर्सेस के थ्रू जो है वहाँ से रेस्क्यू करेंगे और उनका जो है आइसोलेटेड ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, यानी कि एकांत में ही उनका ट्रांसपोर्टेशन करेंगे। तो इस तरीके का सिस्टम है वो किया गया है बाय एयरफोर्स और इसकी जो लागत है वो काफ़ी कम है, यानी कि सिक्सटी थाउजेंड के अंदर जो है इसे डेवलप किया गया है। तो हमने देखा अबाउट अर्पित जो कि लॉन्च किया गया है by the Indian air force. तो अगला हमारा नेशनल न्यूज का आखिरी क्वेश्चन है कि व्हाट इज अनन्या। अनन्या क्या है? अनन्या जो है ये एक तरीके की डिसइंफेक्शन स्प्रे है। तो ये जो डिसइंफेक्शन स्प्रे है जिसका नाम है अनन्या, ये बनाया गया है by the Defence Institute of Advance Technology. ठीक है, ये जो इंस्टीट्यूट है ये हमारी पुणे बेस्ड है और इन्होंने बना दिया है एक nano technology based disinfectant spray. ठीक है, नैनो टेक्नोलॉजी इन्होंने इस, इस स्प्रे में यूज की है। इस स्प्रे की खास बात यह है कि कोई भी कॉमन कॉमन मैन हो गया, आप हो गए, हम हो गए, इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। कोई भी हेल्थ वर्कर्स इसको यूज़ कर सकता है। इसे आप मास्क में लगा सकते हैं, पीपीज में लगा सकते हैं, हॉस्पिटल में, मतलब हर जगह पे आपको यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा वायरस है वो उसे रोक भी देगा और इसके साथ जो है उसे किल भी कर देगा, यानी मार भी देगा। तो ये जो है ये काफ़ी अच्छा एक डेवलपमेंट है जो कि किया गया है by the Defence Institute of Advance Technology, जो कि हमारी एक पुणे बेस्ड इंस्टीट्यूट है। अब नेक्स्ट सेक्शन है हमारा sports का। तो sports से हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है अबाउट फिट इंडिया। तो फिट इंडिया ने लॉन्च किया है एक series of special films promoting the indigenous sports, यानी कि हमारे जो स्वदेशी खेल हैं उन्हें ये प्रमोट करने वाले हैं। और आपको बताना है कि कितने जो है ये sports को प्रमोट करने वाले हैं। तो ये करेंगे करीब दस जो है हमारे इंडिजिनस sports को प्रमोट। हम यहाँ देख रहे हैं sports मिनिस्ट्री के बारे में। तो इनका एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसका नाम है फिट इंडिया। इन्होंने जो है पार्टनरशिप कर ली है Department of School and Education School Education and Literacy के साथ, और इसी के थ्रू जो है ये दस इंडिजिनस sports को प्रमोट करने वाले हैं। और ये सब जो किया जा रहा है ये होगा हमारा एक भारत श्रेष्ठ भारत इनिशिएटिव के अंदर। अब एक भारत श्रेष्ठ भारत इनिशिएटिव क्या है? ये हमारे जितने भी यंगस्टर्स हैं, जितने भी हमारे युवा लोग हैं, उन सब तक जो है हमारे कल्चर, हमारे हेरिटेज के बारे में उनके अंदर जो है ज़्यादा जागरूकता जो है वो पैदा करने के लिए इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है। और हम जो ये देख रहे हैं इसके अंदर हमने दस स्पोर्ट की बात की। तो वो जो दस sports हैं वो है खो खो, गटका, कलरी पयट्टू, मलखम, थंगता, roll ball, tug of war. तो ये सारे जो हम गेम्स यहाँ देख रहे हैं वो आ रहे हैं हमारे इस इनिशिएटिव के अंदर। और सर हमने देखा अबाउट फिट इंडिया मूवमेंट। तो ये क्या है? ये एक तरीके का नेशन वाइड मूवमेंट है जिसमें जो है हमारे प्रधानमंत्री ने दो हज़ार उन्नीस में इसे लॉन्च किया था और इसके थ्रू जो है हमारे सभी इंडियंस को ये प्रमोट करते हैं कि हम जो है हेल्दी और फिट लाइफ जिए। तो इसी चीज़ के लिए इन्होंने फिट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया था।
तो हमने देखा कि हमारे जो 10 स्वदेशी गेम हैं उन्हें प्रमोट किया जाएगा और इसी के साथ हमारा जो है sports सेक्शन यही खत्म होता है। अगला है स्टेट्स। तो इससे रिलेटेड पहला क्वेश्चन है अबाउट बंदे उत्कला जननी। तो ये जो गाना है उसे स्टेटस दे दिया गया है एज दी स्टेट एंथम। तो किस स्टेट का ये स्टेट एंथम है? It is now of Odisha. तो हमने यहाँ गाना क्या देखा, बंदे उत्कला जननी। बंदे उत्कला जननी जो है अब है नया स्टेट एंथम ऑफ ओडिशा। ये जो गाना हम देख रहे हैं ये एक पेट्रियाटिक पोएम है जो कि लिखी गई थी बाय कंता काबी लक्ष्मीकांता मोहापात्रा इन 1912। तो 1912 में इस पोएम को उन्होंने लिखा था और उसकी पहली लाइन थी बंदे उत्कला जननी। उस समय जो है ये काफ़ी इंस्पायरिंग एक पोएम हुआ करती थी। तो उसी से इंस्पायर होके अब जो इन्होंने अपना स्टेटस, अब जो इन्होंने अपना स्टेट एंथम रखा है उसका नाम भी बंदे उत्कला जननी रखा है। अगला सवाल है कि किस गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मेघा संदेश ऐप? तो मेघ संदेश ऐप जो है ये लॉन्च किया गया है बाय कर्नाटका। हम देख रहे हैं कर्नाटका के बारे में, तो इन्होंने लॉन्च किया है मेघ संदेश ऐप। इसके अंदर क्या कर रहे हैं, ये रियल टाइम इंफॉर्मेशन देने वाले हैं और forecast of rains, flooding, thunderstorms alert in Bengaluru. तो बेंगलुरु में इस तरीके की जितनी भी फोरकास्ट है वो हमको दिए जाएंगे बाय मेघा बाय मेघा संदेश ऐप। ये जो ऐप है ये डेवलप किया गया है by the Karnataka state natural disaster monitoring centre along with the IISc Bengaluru. तो IISc के बारे में हमने रिसेंटली देखा हुआ था और अगर आपको याद होगा तो ये इंडिया की तरफ से जो है सबसे अच्छी रैंक करने वाला इंस्टीट्यूट है। ये जो हम देख रहे हैं मेघ संदेश ऐप, इसके साथ इन्होंने एक पोर्टल भी लॉन्च किया था जिसका नाम है वरुण मित्रा। तो वरुण मित्रा अलॉन्ग विद मेघ संदेश, ये दोनों लॉन्च किए गए हैं बाय कर्नाटका गवर्नमेंट। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला है कि किस स्टेट ने टॉप किया है in the state food safety index for 2019-20। तो इस जो इंडेक्स है इसमें टॉप किया गया है बाय गुजरात। देखिए ये क्या है, हमने देखा एक स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स जो कि रिलीज की जाती है बाय FSSAI, यानी कि food safety and standards authority जो है हमारी इंडिया की, उन्होंने इस इंडेक्स को लॉन्च किया है। इस इंडेक्स के अंदर जो है पांच पैरामीटर्स में, पांच मापदंडों में जो फूड सेफ्टी है उसे मापा जाता है और उसी के आधार पे जो है सभी को रैंक किया जाता है। तो जैसे कि हमने देखा गुजरात ने टॉप किया है in the list of larger states, तो जितने भी बड़े स्टेट्स हैं उसमें गुजरात ने टॉप किया है और अगर छोटे स्टेट्स की बात की जाए तो उसमें गोवा जो है वो फर्स्ट आया है। यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो इसमें चंडीगढ़, दिल्ली और अंडमान जो है ये टॉप तीन बन के आए हैं। तो हमने देखा अबाउट FSSAI and उनके द्वारा रिलीज किए गए स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स के बारे में। नेक्स्ट हमारा सेक्शन है अवार्ड्स का। तो इसका पहला क्वेश्चन है कि किस एयरपोर्ट को मिला है highest platform recognition in the airports council international. तो ये जो हाईएस्ट प्लेटिनम रिकॉग्निशन है ये दिया गया है टू दी हैदराबाद एयरपोर्ट.
देखिए हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे हैदराबाद एयरपोर्ट के बारे में, यानी कि जी एम आर लेड जो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उन्हें मिल गया है platinum recognition in the Airport Council International Asia Pacific Green Airports recognition. तो ग्रीन एयरपोर्ट्स के अंडर में जो है हाईएस्ट प्लैटिनम रिकग्निशन इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट को मिला है। ये जो ग्रीन एयरपोर्ट रिकग्निशन हम यहाँ पे देख रहे हैं ये उन्हें दिया जाता है जो एफिशिएंटली अपना वाटर मैनेजमेंट अच्छे से करते हैं, एफिशिएंट प्रैक्टिसेस जो है वो वहाँ पे करते हैं, तो उन्हीं एयरपोर्ट्स को जो है रिकग्निशन प्रोवाइड किया जाता है। और जैसे कि हमने देखा इस एयरपोर्ट यानी हैदराबाद एयरपोर्ट को ये अवार्ड मिला है। तो अगला जो हमारा अवार्ड रिलेटेड क्वेश्चन है वो ये है कि who is the first women entrepreneur from India to be awarded the EY World Entrepreneur of the Year 2020। तो जो पहला, तो जो पहली महिला उद्यमी है उन्हें ये अवार्ड मिला है हमारे इंडिया से, तो वो है किरण मजुमदार। तो किरण मजुमदार शॉ जो कि है executive chairperson of Biocon Limited, इन्हें मिल गया है EY World Entrepreneur of the Year 2020। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक अवार्ड है क्योंकि 20 साल की जो इसकी हिस्ट्री रही है उसमें पहली ऐसी वुमेन एंटरप्रेन्योर है जो कि इंडिया की तरफ से है और इन्हें जो है ये अवार्ड दिया गया है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो अभी तक 3 इंडियंस को ये अवार्ड मिला है। इनके अलावा Uday Kotak as well as N R Narayan Murthy, इन दोनों को ये अवार्ड मिल चुका है। और अगर वर्ल्ड वाइड कॉन्टेक्स्ट में देखें तो she is the second woman, यानी कि इनके पहले ओलिविया लुम को जो है ये अवार्ड मिला था और वर्ल्ड वाइड में ये दूसरी है, पर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ये पहली ऐसी जो फीमेल है उन्हें ये अवार्ड मिला है। तो हमने देखा about the EY World Entrepreneur of the Year Award 2020। हम यहाँ देख रहे हैं बायोकॉन लिमिटेड के बारे में, तो ये जो है ये बैंगलोर बेस्ड एक कंपनी है जो कि बायोफार्मास्यूटिकल से रिलेटेड है और इस कंपनी को जो है एस्टैब्लिश किया गया था 1978 में। तो हमने देखा अबाउट किरण मजुमदार शॉ। अगला हमारा सेक्शन है इंटरनेशनल का। तो हमारे इंटरनेशनल न्यूज में पहला क्वेश्चन है कि नासा ने पार्टनर किया है किस कंट्री के साथ to host a deep space ground station. तो डीप स्पेस ग्राउंड स्टेशन बनाने के लिए नासा ने पार्टनर किया है विद साउथ अफ्रीका। देखिए जो डीप स्पेस हमारा ग्राउंड स्टेशन होते हैं वो सपोर्ट करते हैं ह्यूमन फ्लाइट, जो स्पेस फ्लाइट मिशन है हमारे, जो कि आगे समय में भी काफ़ी ज़्यादा होने वाले हैं। तो इन सभी स्पेस फ्लाइट मिशन की जो भी रिसर्च होती है वो ऐसे डीप स्पेस ग्राउंड स्टेशन में होती है। तो नासा ने जो है इसके पहले यूनाइटेड स्टेट्स, स्पेन और ऑस्ट्रेलिया, इन तीनों के साथ भी एक जो है पार्टनरशिप कर रखी है। तो साउथ अफ्रीका जो है ऐसा चौथा स्टेट है जिसके साथ नासा ने इस तरीके की पार्टनरशिप की है। तो ये पार्टनरशिप होगी South African National Space Agency and NASA के बीच में। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे स्पेस रिलेटेड न्यूज़ की। तो स्पेसएक्स ने रिसेंटली नासा के क्रू को जो है लॉन्च किया था to the International Space Station. Also Artemis mission जो है ये नासा का एक मिशन है जिसमें ये जो है एस्ट्रोनॉट्स को भेजने वाले हैं मून पे। और स्पेसएक्स से रिलेटेड न्यूज़ ये भी है कि इन्होंने रिसेंटली एक और बैच लॉन्च किया था Starlink internet, Starlink internet satellites का। अगला हमारा सेक्शन है ऑबिचुरीज का।
पहला यहाँ पे क्वेश्चन है हमजा कोया के बारे में। तो Hamza Koya who recently passed away, he was a famous who, तो he was a famous footballer. हम यहाँ बात कर रहे हैं हमजा कोया के बारे में, तो जैसे कि हमने देखा he is a former Indian footballer. He was also former footballer player who represented Maharashtra at the Santosh Trophy. तो हमने देखा अबाउट हमजा कोया जो कि इंडिया के काफ़ी फेमस एक फुटबॉलर थे। अगली जो ऑबिचुरी है वो है about British producer and song writer mister Rupert Hine के बारे में। तो मिस्टर रूपर्ट हाइन जो है काफ़ी फेमस ब्रिटिश निर्माता थे और एक गीतकार थे, और इसी के साथ इन्होंने प्रोड्यूस किया था एक ग्रैमी विनिंग सॉन्ग जिसका नाम था better be good to me. तो ये जो सॉन्ग राइटर है इन्हें हम देख रहे हैं, ही रिसेंटली पास्ड अवे। और जो लास्ट ऑबिचुरी है वो है about former Pakistan first class cricketer mister Riaz Sheikh. तो अगर रियाज शेख के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता कि हु वाज ही, तो he was a former cricketer and he belong to Pakistan. और पाकिस्तान में रिसेंटली एक और क्रिकेटर की जो है हमने ऑबिचुरी डिस्कस की थी, वो है मिस्टर जफर सरफराज। तो ये दोनों जो है कोरोना वायरस की वजह से दे रिसेंटली पास्ड अवे। तो हमने देखा about all the recent obituaries. अब आता है हमारा इंपॉर्टेंट डेज का सेक्शन, ये हमारा लास्ट सेक्शन है। पहला यहाँ पे क्वेश्चन है कि where is the world ocean day celebrated, तो sorry when is the world ocean day celebrated, तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 8 जून को। ठीक है, हम देख रहे हैं विश्व महासागर दिवस। तो हम यहाँ देख रहे हैं विश्व महासागरीय दिवस के बारे में। ये एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है यानी कि इंटरनेशनल डे है जो कि 8 जून को मनाया जाता है। इसे 2008 से ही जो हमारे यूनाइटेड नेशंस है उन्होंने तब से इसे डिक्लेयर कर दिया है। तो हम जो देख रहे हैं वर्ल्ड ओशंस डे, इसकी इस साल की थीम है innovation for a sustainable ocean. तो थीम इंपॉर्टेंट है as well as the day. हमने देखा about the world ocean day. अगला सवाल है कि when is the world pest day celebrated, तो पेस्ट डे यानी कि विश्व कीट दिवस ये आता है हमारा 6 जून को। ठीक है, तो विश्व कीट दिवस यानी कि हम जो है वर्ल्ड पेस्ट अवेयरनेस डे भी कहते हैं, कीट जागरूकता दिवस भी कहते हैं, इसे मनाया जाता है 6 जून को। इस दिन को हम मनाते हैं to raise awareness of how pest management how pest management helps to preserve quality of life and your loved ones, यानी कि जो है पेस्ट मैनेजमेंट कितना इंपॉर्टेंट है, कीट से हमें जो है कीट का प्रबंधन करना कितना ज़रूरी है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में जो है बात की जाती है ऑन दिस डे। इस दिन को जो है इनॉग्रेट किया गया था in the Beijing hotel on June 6 2017, यानी कि 2017 से जो है हम इस दिन को मना रहे हैं। तो हमने देखा अबाउट वर्ल्ड पेस्ट डे जो कि मनाया जाता है जून 6 को। तो ये था हमारा आज का लास्ट टॉपिक। इसी के साथ आज का हमारा सेशन यही खत्म होता है। I really hope you enjoyed today's session, and if you did, please don't forget to give it a like, share and subscribe. And now I shall see you in the next one.